हलो अब्रिवाइन असलाम वालाइकूं नमस्ते टेस्ट अफ कुशी पे आप सबका स्वागत है अज हम बनाएंगे डिलेशियस यम्मी सूजी केटी इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें जो इंग्रीडियन्स चाहिए जली एक बार देख लेते हैं तो इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए एक कटूरी चावल एक कटूरी सूजी तोड़ा सा गी, बेकिंग सोडा और चिनी बस यही सारी इंडिडियेट हमें चाहिए गेस की प्लेम को ओन कर देंगे और एक पेन में सूजी को फ्राई करेंगे तोड़ा सा गी या फिर आप बाटर भी उज़ कर सकते हो इन्हें यहां तोड़ा सा गी उज़ किया है यान सूजी को फ्राई कर लिया है सूजी को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है लगबग पाँच मिर्ट जितना फ्राई करना है ज़्यादा कानर भी चेंग छोने नहीं देना है खाने के बाद जो चावल बद जाता है उसी चावल से आप यह यम्मी डिलेशेंस डेजर्ट बना सकते हो तो यहां मैंने यूज किया है छोट सर्व एक काटोरी चावल चावल को अग्डाइन कर लेंगे चावल की जो बेटर हमने बनाया है उसी के साथ सूजी को डाल देंगे और देने देने तोड़ा सा पानी एड़ करेंगे तो जिसे आप यहां देख सकते हो हमारी सूजी और चावल की जो बेटर को बनके तयार हो चुकी है तो consistency आप देख सकते हूँ, जादा तिक भी नहीं और एकदम पतला भी नहीं उसके बाद इन सारे चीजों को एक साथ अच्छी से मिला लेंगे, उसे 20 मिनिट के लिए छोड़ देंगे जिस पैन में हम dessert को बनाएंगे, उस पैन को बाटर से ग्रीज कर देंगे उसके बाद हम हमारे बैटर को इस पैन में अच्छी से डाल देंगे उसके बाद एक ओविन में 250 डिगी टेंपरिचर में 10 मिनिट के लिए छोड़ देंगे अब जिस पैन में हम ये dessert बनाएंगे उस पैन में गी या बाटर आप अच्छी तरह से लगा लें 10 मिनिट हो चुका है तो आप यहां देख सकते हो हमारे यमी डिलिशेज डिजर्ट बनके तयार आप नाइस की मदद से आप उसे किसी भी शेप में खट कर सकते हो मैंने यहां स्कॉयर शेप में काटा है और आप यहां उसकी उपर में ड्राइफ रूट्स की टुकरे भी डाल सकते हो गार्निशिंग के लिए या फिर कॉकोनट की टुकरे भी डाल सकते हो मैंने नहीं डालाए क्योंकि मेरा एक चोटे सा डेवी है अगर उसकी मुह में चला जाएगा तो थोड़ा सा डेंजरिस हो सकता है तो इसके लिए मैंने नहीं डाला लेकिन आप डाल सकते हो अगर आप डालेंगे ड्राइब फुर्ट्स या कोकुलर्ट तो ये खाने में और भ अगर आप लोक में वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर एंट श्क्राइब करें थिंक्यू